qabarsthan की कब्रों में से सारे मुर्दे निकाल कर ले जाए। और क्या आपने कभी शीशे से बनी हुई ट्रांसपेरेंट कब्रें देखी हैं? और क्या हो अगर किसी औरत को जिंदा ही कब्र के अंदर लिटा दिया जाए? वेल, आज के इस वीडियो में मैं आपको qabarsthan में रिकॉर्ड की जाने वाली सबसे अनयूजुअल वीडियोस दिखाऊंगा। तो दोस्तों, 2018 में एक अफ्रीकन लेडी जो कि प्रेग्नेंट थी, इनकी अचानक डेथ हो गई। इस लेडी की मैयत को इसी हालत में जमीन के अंदर दफन कर दिया गया। जब इस औरत को मरे हुए 4 महीने गुजर गए तो एक दिन कुछ लोग इनकी कब्र के पास से गुजर रहे थे। अचानक इन्हें कब्र के अंदर से किसी बच्चे की रोने की आवाजें आना स्टार्ट हो गई।
আজকের ভিডিওটা কয়েকটা দেশের ক্যামেরায় রেকর্ড হওয়া কবরস্থানের ঘটনা, যা অবিশ্বাস্য ভয়ঙ্কর। অ্যাজ এ মুসলিম মৃত্যুর পর কবরের আযাব তো অবশ্যই হয়, কিন্তু দুনিয়াতে আল্লাহ পাক দেখাবেন এটা ভাবতে পারছি না। আল্লাহ আলাম। এই ভিডিওটা জন্য আমি Haider TV-কে ধন্যবাদ জানাই এবং তার লিঙ্কটা আমার ডেসক্রিপশন আমি দিয়ে রাখবো, সেখানে ভিজিট করে আপনারা আরও mistrious ভিডিওগুলো দেখে নিতে পারেন। বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। আসসালামু আলাইকুম, আমি শামীমারা বেগম, আপনারা দেখছেন begammmediareaction। আমার চ্যানেলে নতুন থাকলে সাবস্ক্রাইব করে বেল বাটনটাকে প্রেস করে দিন প্লিজ। এই ভিডিওতে কয়েকটি ঘটনা দেখানো হয়েছে, তার মধ্যে যে ঘটনাটার কথা বলবো সেটি ভিডিও শেষে পাবেন এবং দেখলে আপনি শকড হয়ে যেতে পারেন। We know Allah can do everything out of nothing, but science cannot believe this type of mysterious in qabarsthan. যে মৃত গর্ভবতী মহিলা কিভাবে একটা বেবি জন্ম দিতে পারে, তাও আবার 4 মাস ধরে কবরে থাকা অবস্থায়। দারুণ ইন্টারেস্টিং হরর ভিডিওতে চলেছে, স্কিপ করবেন না, ভিডিওটার শেষে বাচ্চাটিকে আপনাকে দেখাতো, দেখানো যাবে। তো চলুন স্টার্ট করি।
तो क्या हो अगर कोई पूरे qabarsthan की कब्रों में से सारे मुर्दे निकाल कर ले जाए? और क्या आपने कभी शीशे से बनी हुई ट्रांसपेरेंट कब्रें देखी हैं? और क्या हो अगर किसी औरत को जिंदा ही कब्र के अंदर लिटा दिया जाए? वेल, आज के इस वीडियो में मैं आपको qabarsthan में रिकॉर्ड की जाने वाली सबसे अनयूजुअल वीडियोस दिखाऊंगा। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। दोस्तों, 2019 की एक सुबह इंडोनेशिया के qabarsthan में ऐसा वाकया पेश आया जिसे देखकर दुनिया के तमाम मुसलमान शॉक हो गए। सुबह के वक्त जब लोग इस qabarsthan में गए तो इसमें मौजूद हर एक कब्र में बड़े-बड़े होल्स बने हुए थे। इस qabarsthan में मौजूद सारी कब्रें डैमेज हो चुकी थीं और इन्हें देखकर ऐसा लगता था जैसे किसी ने इन सारी कब्रों को खोद कर इनमें सुराख कर दिए हों। वैसे तो ये सीन भी काफी खौफनाक था, लेकिन आप बिलीव नहीं करेंगे कि जब लोगों ने गौर से देखा तो इन तमाम कब्रों से मुर्दे भी गायब थे। इनमें से हर एक कब्र के अंदर कोई मुर्दा या कफन मौजूद नहीं था। कोई नहीं जानता था कि इन कब्रों के साथ क्या हुआ और इनमें मौजूद मुर्दे कहाँ चले गए। वेल, ये मंजर इतना खौफनाक था कि इसे देखकर किसी के भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इन सारी कब्रों को किसने खोदा और इनमें मौजूद मुर्दे कहाँ गायब हो गए, ये बात एक मिस्ट्री थी। इन कब्रों का हाल देखकर कोई यकीन से नहीं कह सकता कि इनकी खुदाई किसी इंसान ने की होगी। इस qabarsthan में मौजूद हर कब्र एक अलग अंदाज से डैमेज थी और इवन ये होल्स इतने गहरे थे कि इनमें कब्र की गहराई आसानी से देखी जा सकती थी। वेल, इन कब्रों और इनमें मौजूद मुर्दों के साथ क्या हुआ ये बात कोई नहीं जानता, लेकिन ये qabarsthan में होने वाले सबसे खौफनाक और mistrious इवेंट्स में से एक था। दोस्तों, ये बात तो हम सब जानते हैं कि मौत बरहक है और हर किसी को एक ना एक दिन मरना है, लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद किसी भी शख्स के रोंगटे खड़े हो जाएंगे। ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसे एक अफ्रीकन मुस्लिम कंट्री के अंदर रिकॉर्ड किया गया था और एक अफ्रीकन टिकटॉकर ने इसे अपने टिकटॉक अकाउंट पर अपलोड किया। असल में इस इलाके में एक शख्स की डेथ हुई और जब इसकी कब्र को खोदा गया तो इसमें अचानक से शदीद आग लग गई। जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि कब्र के अंदर से आग के शोले बाहर निकल रहे थे। ये इवेंट इतना खौफनाक था कि इसे देखने के लिए पूरे इलाके के लोग जमा हो गए थे। अभी इस शख्स को दफनाया भी नहीं गया था कि इसकी कब्र आग से भर गई थी। ये देखकर इलाके के लोग शदीद खौफजदा हो गए थे, लेकिन बहरहाल इतना कुछ होने के बावजूद आग को बुझाकर इस शख्स को कब्र के अंदर दफन कर दिया गया था, क्योंकि इन लोगों के पास इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं था। वेल, इस शख्स के साथ कब्र में जो मामला पेश आया वो तो अल्लाह ताला बेहतर जानता है, लेकिन बहरहाल ये हर मुसलमान के लिए लम्हे फिक्रिया है कि इसे सिर्फ दुनिया ही नहीं बल्कि आखिरत के बारे में भी सोचना चाहिए। दोस्तों, एज ए मुस्लिम हम सबका अकीदा है कि अज़ाब कब्र हक है। जो भी शख्स बुरे अमाल करने के बाद बगैर तौबा के इस दुनिया से चला जाता है तो इसे अज़ाब कब्र दिया जाता है। वैसे तो कब्र के ज़्यादातर अहवाल पोशीदा रखे गए हैं, लेकिन कभी कभार इंसानों की इबरत के लिए अज़ाब कब्र के कुछ मनाजर देखने को मिल जाते हैं। ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसे एक पख्तून इलाके के अंदर रिकॉर्ड किया गया था। इसमें एक पठान की डेथ हुई और इसके लिए कब्र खोदी गई। जैसे ही इस कब्र को खोदा गया तो इसकी फ्रंट साइड पर एक और कब्र नमूदार हो गई। जब लोगों ने इस कब्र के अंदर देखा तो इसके अंदर मौजूद मुर्दा बुरी तरह जलकर राख हो चुका था। इलाके के लोगों के मुताबिक इस शख्स की वफात भी रिसेंटली हुई थी और इसे बिल्कुल सही सलामत दफनाया गया था, लेकिन माज़ अल्लाह इसकी हालत को देखकर ऐसा लग रहा था जैसे इसकी मैयत को बुरी तरह जलाया गया है। वेल, ये मंजर इतना खौफनाक था कि इसे देखकर रूह कांप जाती है। अल्लाह ताला हम सबको अज़ाब कब्र से महफूज रखे और तौबा की तौफीक दे।
दोस्तों 2018 में एक अफ्रीकन लेडी जो कि प्रेग्नेंट थी, इनकी अचानक डेथ हो गई। इस लेडी की मैयत को इसी हालत में ज़मीन के अंदर दफन कर दिया गया। जब इस औरत को मरे हुए चार महीने गुजर गए तो एक दिन कुछ लोग इनकी कब्र के पास से गुजर रहे थे। अचानक इन्हें कब्र के अंदर से किसी बच्चे की रोने की आवाज़ें आना स्टार्ट हो गईं। जैसे ही ये खबर फैली तो इस इलाके के तमाम लोग वहां पर जमा हो गए। इन लोगों ने ज़मीन को खोदकर अंदर देखने का फैसला किया। आप बिलीव नहीं करेंगे कि जैसे ही इन्होंने कब्र को खोदा तो इसके अंदर एक मासूम बच्ची की पैदाइश हो चुकी थी। लोकल रेजिडेंट्स के मुताबिक इस औरत को मरे हुए चार महीने गुजर चुके थे, लेकिन ये अल्लाह ताला की कुदरत का करिश्मा था कि मरी हुई हालत में भी चार माह तक कब्र में रहने के बावजूद ये बच्ची अपनी माँ के पेट में सलामत रही और ग्रो करती रही। हैरानगी की बात यह है कि इस मासूम बच्ची की रोने की आवाज़ बाहर मौजूद लोगों तक पहुंच गई और इन्होंने कब्र खोदकर बच्ची को सही सलामत बाहर भी निकाल लिया। सोचने की बात यह है कि ये मासूम बच्ची कब्र में जिंदा कैसे रही और ये खुद ब खुद पैदा कैसे हो गई। ये मिरेकल इतना mistrious था कि इसके बारे में गुमान कर पाना भी मुश्किल है कि ये किस तरह पॉसिबल हो सकता है, लेकिन बहरहाल अल्लाह ताला हर चीज पर कादर है। ये रियली अनबिलीवेबल है। दोस्तों ये जो शख्स आप देख रहे हैं ये थाईलैंड का रहने वाला एक यूट्यूबर है। इसके चैनल का नाम पर्सन ऑफ गोस्ट है। ये अपने चैनल पर वीडियोस अपलोड करता है जिनमें ये जोकर के रूप में हॉन्टेड प्लेसेस पर जाकर इन्हें एक्सप्लोर करता है। कुछ अरसे पहले ये अपने दोस्तों के साथ जोकर का भेस बदलकर थाईलैंड के एक कब्रिस्तान में गया और वहां पर कब्रों के सामने म्यूजिक लगाकर डांस करना स्टार्ट कर दिया। असल में ये दिखाना चाहता था कि qabarsthan कोई खौफनाक प्लेस नहीं होती और ये इसे बहुत लाइट ले रहा था। इवन ये कॉफन के अंदर लेट कर भी वीडियोस बनवा रहा था और ये सब लोग चिल कर रहे थे। अभी ये यूट्यूबर और इसके दोस्त qabarsthan के अंदर वीडियोस रिकॉर्ड ही कर रहे थे कि डांस करते करते अचानक इस यूट्यूबर के ऊपर सकता तारी हुआ और ये बिल्कुल स्टैचू की तरह स्टिल होकर खड़ा हो गया। ये देखकर इसके दोस्त शदीद डर गए और इसे उठाकर वहां से भागने की कोशिश की। असल में इस पर किसी चीज का साया आ गया था और इसका जिस्म मुर्दा इंसान की तरह अकड़ गया था। इसे देखकर ऐसा लगता था जैसे ये कोई मुर्दा हो। पहले तो इसका दोस्त इसे उठाकर वहां से भागा, लेकिन रास्ते में वो इतना शदीद डर गया कि इसे वहीं छोड़कर भाग गया। जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि ये लड़का कितने खौफनाक तरीके से पैरालाइज्ड हो चुका था। पर लकीली कुछ देर बाद इसके दोस्त वापस आए और हिम्मत करके इसे उठाकर ले गए। इस इवेंट के बाद काफी दिनों तक इस यूट्यूबर की हालत खराब रही और फिर ये रिकवर हो गया था। लेकिन बहरहाल अगर बंदा ऐसी चीजों का मजाक उड़ाने की कोशिश करेगा तो ऐसा तो होगा ही।
दोस्तों, वैसे तो लोग टिकटॉक, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर वायरल होने के लिए अजीबोगरीब हरकतें करते हैं, लेकिन क्या हो अगर कोई बंदा qabarsthan में जाकर वीडियोस बनाना स्टार्ट कर दे। वेल, ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसमें एक मुर्दे के लिए कब्र खोदी गई थी। जब खुदाई कंप्लीट हुई तो एक टिकटॉकर वीडियो बनाने के लिए इस कब्र के अंदर लेट गया और अपने दोस्त से कहा कि इसकी वीडियो शूट करे। खैर, जैसे ही ये कब्र के अंदर लेटा तो अचानक कब्र की एक साइड से मिट्टी का एक बड़ा टुकड़ा इस लड़के के ऊपर आकर गिर गया। वेल, कब्र को मजाक समझने के चक्कर में इसके अपने होश उड़ गए थे। लकीली ये जमीन में दफन होने से तो बच गया, लेकिन बहरहाल अब ये दोबारा कभी भी qabarsthan में जाने की हिम्मत नहीं कर पाएगा। इसके अलावा ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसमें भी एक शख्स एक पुराने qabarsthan में खोदी गई कब्रों में लेटकर वीडियो बनवा रहा था। इसे लगा था कि ये सब मजाक है, लेकिन जैसे ही कब्र के अंदर ये लेटा तो किसी चीज ने इसकी शर्ट को पकड़ा और इसे बाहर खींचने की कोशिश स्टार्ट कर दी। जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि कोई इनविजिबल चीज इसे शर्ट से पकड़कर बाहर निकाल रही थी। वेल, इस इंसिडेंट के बाद ये लड़का इतना डर गया कि ये और इसका दोस्त फौरन वहां से भाग गए। अब बंदा कब्र का मजाक उड़ाने की कोशिश करेगा तो रिजल्ट तो भयानक ही होगा। उनके बारे में सोचकर ही कोई भी इंसान डर जाता है। लेकिन क्या आपने कभी कोई ऐसा qabarsthan देखा है जहां पर आप कब्र के अंदर मौजूद तमाम मुर्दों को लाइव देख सकें? वेल, ये जो qabarsthan आप देख रहे हैं ये चाइना में मौजूद है। असल में कुछ अरसे पहले सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुई थी जिसमें चाइना का एक qabarsthan दिखाया गया जहां पर मौजूद तमाम कब्रें ट्रांसपेरेंट ग्लास से बनाई गई थीं। इस qabarsthan की कब्रों में मिट्टी भरने की बजाय इनमें ग्लास लगाया गया था जिससे इसके अंदर इजीली देखा जा सकता था। ये कब्रें चाइना की एन यंग सिटी में मौजूद हैं। सोचने की बात यह है कि कोई भला कब्रों को ट्रांसपेरेंट क्यों बनाएगा। जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि तमाम कब्रों के ऊपर ग्लास लगाया गया है और आप इनमें मौजूद मुर्दों को भी देख सकते हैं। वेल, जब ये वीडियो वायरल हुई थी तो लोगों ने इसे बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज किया, लेकिन इसकी असल हकीकत कुछ और ही है। दरअसल ये चाइना का एक म्यूजियम है और इन कब्रों में मौजूद बॉडीज 3000 साल पुरानी है। इस म्यूजियम का नाम जिनजू म्यूजियम है। इन एंटीक बोन्स को ग्लास में इसलिए रखा गया है ताकि इनके अंदर रखी हुई ह्यूमन बोन्स डैमेज ना हो सकें और लोग आकर इन्हें देख सकें। बहरहाल जो भी हो, ये जगह वाकई में बहुत अनयूजुअल है। दोस्तों, वैसे तो आप सबने बहुत से जनाजों में शिरकत की होगी और मुर्दा लोगों को कब्र में दफन होते भी देखा होगा, लेकिन क्या आपने कभी किसी को जिंदा कब्र के अंदर लेटते हुए देखा है? वेल, ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसमें एक अफ्रीकन लड़की को जिंदा ही कब्र के अंदर लेटाया जा रहा है। इस वीडियो को कुछ साल पहले सोशल मीडिया पर अपलोड किया गया था। इसमें एक लड़की कब्र के अंदर लेटती है और इसके ऊपर लकड़ी के तख्ते भी रखे जाते हैं। फर्स्ट क्लास में तो इस वीडियो को देखकर कोई भी बंदा शॉक हो जाएगा, लेकिन असल में ये उस इलाके का एक ट्रेडिशन है। इस इलाके के लोग जब किसी की कब्र को खोदते हैं तो मुर्दे को अंदर लिटाने से पहले किसी को इसके अंदर लिटाते हैं। ऐसा करने से दिल में आखिरत का खौफ पैदा होता है। इवन इसके ऊपर तख्ते भी रखे जाते हैं ताकि वो पूरी तरह महसूस कर सके कि मरने के बाद इसके साथ क्या होगा। वैसे तो ये ब्लॉक्स कुछ ही देर के लिए रखे जाते हैं और फिर इस बंदे को बाहर निकाल लिया जाता है, लेकिन ये एक्सपीरियंस वाकई में टेरिफाइंग होता।
अल्हम्दुलिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, Allah please forgive us, Allah gives us right way. Take care, Jazakallah khair for watching and please spread Islam around the world. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.